मुक्यमंत्री अशोग गैलोत ने कहा है कि प्रदेश के किसी भी जिले में रह रहे पाक विस्थापित जरुरतमंद परिवारों को राशन सामगरी उपलद कराने में कोई कमें नहीं रखी जाएगी सीम गैलोत ने इस संबंद में सीमान्त लोक संगठन के अध्यक्ष हिंदू सिंग सोड़ा का पत्र मिलने के बाद अधिकारियों को निर्देश दिये कि पाक विस्थापित परिवारों को राशन सामगरी समय पर मिले या सुनश्चित किया जाए मुख्यमंत्री को सोड़ा ने अपने पत्र में अवगत कराया कि प्रदेश के विभिन्न जिलों में करीब 6,000 पाक विस्थापित परिवार रह रहे हैं उनमें से कई जरुरतमंद परिवारों को लोक डाउन के चलते राशन सामगरी की आवशकता है सीम गैलोत ने इस संबंद में अधिकारियों को अवशक निर्देश दिये थे कि जिस पर संबंद जिलों की कलेक्टर्स से रिपोर्ट मांगी गई थी कलेक्टर्स द्वारा भेजी के रिपोर्ट के अनुसार जैपुर जिले के जामडोली गोविनपुरा एवं मांग्यावास में रह रहे 500 पाक विस्ताफित परिवारों से जिला प्रशासन संपर्क में है एवं इन परिवारों को राशन सामगरी वित्तरित की जा रही है वहीं जोधपुर जिले में 618 पाक विस्ताफित परिवारों एवं जरुरत मंदों को राशन सामगरी उपलब्द कराई जा रही है राजस्तान में कोरोना पोजिटिव मरीजों का आखड़ा लगाता